नमस्कार, Dharm Gyan में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा और मेरे साथ मौजूद है दुनिया के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिषाचार्य श्री Sant betra अशोका जी। सर, एक बार फिर आपका स्वागत है Dharm Gyan पेज पर।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
Sant betra जी ने बड़ी भविष्यवाणी की थी कि जितना विरोधी पीएम मोदी को बुरा भला बोलेंगे उतना ही दिन पर दिन पीएम मोदी जी का कद बढ़ेगा। नतीजन एक तरफ सिद्धू जी हैं जिन्होंने पुलवामा अटैक पर कहें या एयर स्ट्राइक पर सबूत मांग लिया, कहा कि आप वहाँ पेड़ गिरा के आए, तो वहीं अब दूसरी तरफ shatrughn sinha हैं जिन्होंने मोहम्मद अली jinna को देश की आज़ादी का नायक बता दिया, तो वहीं उन्हें congress पार्टी का नायक बता दिया। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या BJP पार्टी के चाणक्य ने ही इन्हें, सिद्धू जी को और shatrughn sinha को congress में प्लांट किया है? और क्या कहते हैं इसमें ग्रह गोचर के हिसाब से क्या कहते हैं Sant betra जी, आइए जानते हैं। सर, क्या लगता है?
देखिए, इस समय की जो कुंडली बोल रही है, <clears throat> इस, इस समय जो है लगन जो है वृश्चिक है और वृश्चिक लगन को मंगल देख रहा है। मोदी जी की भी वृश्चिक राशि है और वहाँ बृहस्पति बैठा हुआ और उसको उस राशि का स्वामी मंगल देख रहा है और मंगल जो है शुक्र की राशि में, वृख राशि में, और शुक्र जो है पंचम भाव में, बुध और शुक्र का योग जो है पंचम भाव में, और माननीय राहुल जी की नाम राशि का स्वामी भी शुक्र है। शुक्र उच्च का है और बुध जो है नीच का है। तो अभी जो निकट भविष्य में रेस्ट जो आपके चुनाव के जो वो दौर रह गए हैं, उसमें एक तो राहुल जी के अगेंस्ट कोई एक बहुत बड़ा स्कैंडल, सेक्स स्कैंडल भी मार्केट में आ सकता है। दूसरा जो प्रश्न आपने पूछा, मैं उसका जवाब देता हूँ कि क्या BJP के या एनडीए के थिंक टैंक ने या एनडीए के चाणक्यों ने आपके shatrughn sinha और navjot singh siddhu को congress में प्लांट तो नहीं किया कि वो वहाँ से मोदी जी को गालियाँ दें और ये वाली भविष्यवाणी आस्ता आस्ता सिद्ध हो और पॉपुलैरिटी का ग्राफ ऊपर की तरफ जाए कहीं हद तक। क्योंकि देखिए, एक व्यक्ति पाँच साल अगर BJP में रह जाता है, एक सा, एक व्यक्ति, कोई भी नेता अगर BJP में पाँच साल रह जाता है, पाँच साल तो बड़ी दूर की बात है, अगर आप RSS की एक कोई अच्छी मीटिंग और बैठक भी अगर आप अटेंड कर लेते हैं तो आपका दिमाग वो चेंज कर देते हैं। हिंदुत्व, सिर्फ हिंदुत्व की बात होती है, हिंदू राष्ट्र की बात होती है, देश हित की बात होती है, सबके हित की बात होती है। वो व्यक्ति अचानक एट ट्वेल्थ आवर पे jinna को, jinna का जो भूत है वो दोबारा उसने निकाल दिया पिटारे में से। मतलब उन्होंने तो आईएनसी का अब्बू बना दिया उनको, jinna को, कि वो जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के ही हैं और उनकी विचारधारा को बहुत बड़ी अच्छा विचारधारा बताया कि उस टाइम जो रिक्वायरमेंट थी देश में विभाजन के लिए, तो इसलिए वो महान बता रहे हैं। और उन्हीं की तर्ज पे कांग्रेस के कई नेता भी ये चीज़ अब ये वक्तव्य दे रहे हैं कि भाई jinna, jinna ने जो किया वो देश का विभाजन उस टाइम पे ज़रूरी था और उन्होंने एक बहुत बढ़िया डिसीज़न लिया। अब बात ये आती है कि इस विचारधारा में पाँच साल रहने के बाद BJP के साथ RSS की विचारधारा को मानने वाला व्यक्ति क्या कभी ऐसे वक्तव्य दे सकता है? ऑल ऑफ सडन क्या वो चेंज हो सकता है? कुछ भी हो, अगर आप देखेंगे कैडर के जो व्यक्ति होते हैं घर से खाते हैं, अपना कपड़ा पहनते हैं और अपने जीवन को देश हित और राष्ट्र हित के लिए लगा देते हैं। तो कहीं दाल में काला हो भी सकता है,
यानी कि कहीं दाल में काला हो सकता
संशय हो भी सकता है, क्योंकि everything is fair in war and love and war. अगर आपको लव एंड वार में एवरीथिंग is fair, तो ये भी एक बहुत बड़ा वार है। देश में से अराजक तत्वों को जड़ से साफ करना, देश को लूटने वालों को, जिन लोगों ने 14 से 10 साल पहले 4 से 2014 के बीच में देश को दोनों हाथों से लूटा, 2004 से लेके 2014 में आपका जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर जब ये चर्चाएँ होती थी तो कांग्रेस के नेता हंस के जवाब देते थे कि आप हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते, हम इसी तरीके से करेंगे, यही हमारी स्टाइल है। आप अगर उठा के देखेंगे पिछली जो उनके डिस्कशंस हैं तो आपको साफ सामने आ जाएगा। उसका खामियाजा देश ने 2014 में दिया। अब जो है, जो मोदी जी के अगेंस्ट नारा उठाया है वो भी 100 नहीं 200% मोदी जी के फेवर में जाएगा। संविधान बचाओ, वाकई में संविधान बचाने की जरूरत है। देश के हित में नहीं, देश के विरुद्ध, अपने vote बैंक के हित में जो डिसीजन कांग्रेस ने पाकिस्तान कश्मीर के लिए धारा 370 और 35 ए का लिया, वो देश हित और राष्ट्रहित के लिए बिल्कुल ठीक नहीं था। ये देश का हर नागरिक जानता है कि 35 ए और 370 धारा जो है उसमें काश, जम्मू एंड कश्मीर के जो नागरिक हैं उनके लिए क्या-क्या, उनको क्या-क्या अलग सहूलतें दी हैं, और वो उसमें पाकिस्तान के फेवर की चीज़ें हैं, हिंदुस्तान के साथ अटैचमेंट की नहीं है, वो पाकिस्तान के अटैचमेंट की है। पाकिस्तान से कोई लड़की किसी को शादी करके किसी से शादी करती है तो वो बंदा जो है वो वहाँ पे रह सकता है, लेकिन रेस्ट ऑफ कश्मीर हिंदुस्तान में कहीं से करती हो तो उसको वो राइट नहीं है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, आप वहाँ पे प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते, वहाँ पे कई चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल देश हित और राष्ट्रहित के विरुद्ध हैं।
कई चीज़ें सर। लेकिन सर अब एक सवाल ये भी उठता है कि जो कि shatrughn sinha की जो वाइफ है पूनम सिन्हा, उन्होंने तो एसपी ज्वाइन कर ली, समाजवादी पार्टी, और अभी हाल फिलहाल में वो अपनी वाइफ के लिए वहाँ चुनाव प्रचार करने गए, तो उन्होंने कहा कि मायावती और अखिलेश यादव जैसे प्रधानमंत्री होने चाहिए क्योंकि उनमें काम करने की तत्परता है, तत्परता है। तो ऐसे में एक तरफ वो यूपी में जाके मायावती और अखिलेश यादव को पीएम मटेरियल बोल रहे हैं और दूसरी तरफ उन्होंने कांग्रेस का दामन थामा हुआ है, तो इस पे क्या?
उन्होंने बिहार में भी बोला है कि राहुल गांधी जी ने जो तीन स्टेट जीती हैं तो भाई चढ़ते सूर्य को नमस्कार हैं, वो देश के भावी प्रधानमंत्री हैं, ये तो उनके लिए भी बोला है। अब जो बंदा समय के हिसाब से, जगह के हिसाब से स्टेटमेंट बदल लेता है, उस पर कौन विश्वास करेगा? उस पर कौन विश्वास करेगा? मैं जो आपको बात बता रहा था कि कश्मीर की जो धाराएं हैं वो देश हित और राष्ट्रहित के लिए नहीं है। ऐसे कई ऐसे संविधान में करेक्शन चाहिए जिसमें ट्राइटर्स, देशद्रोही, देश के विरुद्ध काम करने वाले, जिस धारा के अंदर वो अंदर जाते हैं वो धाराएं बड़ी स्ट्रांगली इम्प्लीमेंट होंगी, क्योंकि सिस्टम करेक्ट करने के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन चाहिए जिसको लोकसभा, राज्यसभा और एंटायर स्टेट्स में बहुमत हो। तो वो अब जो है आपका 2019 में होने जा रहा है। मैंने ये भविष्यवाणी की थी कि 2019 में ना भूतो ना भविष्यति, ना भूतो ना भविष्यति में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कांग्रेस के स्टालवर्ट्स नेता गांधी परिवार के, उनके अगेंस्ट स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट खड़े किए गए हों, और इस बार भी उतने स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं किए, खड़े किए गए, लेकिन इनको जो है ना को चने चबवा देंगे। रायबरेली की सीट, अमेठी की सीट और वायनाड, तीनों जगह पे इनको जो है हार का सामना करना पड़ेगा। अगर गांधी परिवार संसद में नहीं पहुंचता तो परिवारवाद का खात्मा हो गया। रही बात महागठबंधन की, तो महागठबंधन का ऑब्जेक्टिव मोदी जी का क्या था? मोदी जी ने देखा कि देश को छुट भैये नेताओं ने जातियों में और धर्म में बांट के रखा हुआ है। उसके लिए कुदरत की तरफ से महागठबंधन के नेताओं को ऊपर वाले ने ऐसी बुद्धि दी कि उन्होंने अपने vote बैंक को बोला कि भैया आप इकट्ठे होके मिलकर एक ही जगह पे vote करो, क्योंकि हमको मोदी को हराना है। आपको जब चुन के ऊपर भेज दे, देते हैं तो you can take any decision, but आप अपने नीचे जो हैं उनसे कोई चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं करवा सकते। अगर परिवार में डिवीज़न की, आपने जातिवाद की और धर्म की अगर दीवार खींच दी है तो उसको इतनी आसानी से नहीं तोड़ सकते। घर के जो दद्दू हैं अगर वो चाहें कि मेरे दोनों बेटे जो अलग-अलग हुए थे, जिनको मैंने एक लकीर खींच दी थी कि इधर वाला आपका और इधर वाला आपका, अगर वो चाहें भी तो बीच की दीवार नहीं गिरेगी, क्योंकि वो बेटे तो चाह सकते हैं कि दीवार गिरा दो, लेकिन उनके बच्चे जो हैं आगे, जिन लोगों ने उस दंश को सहा है, सड़कों पर एक दूसरे से लड़े हैं, एक दूसरे को गाली गलौज की और एक दूसरे के अगेंस्ट फाइट की है, वो कैसे? और उसमें बुजुर्ग भी हैं, उसमें युवा भी हैं, जो एक दूसरे के अगेंस्ट लड़े हैं, वो आपस में कैसे एक दूसरे के अपोनेंट को देंगे? तो उनको जो है वो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो उनको एक ही चीज़ नज़र आएगी, देश हित और राष्ट्र हित के लिए कौन बंदा आगे है, और जो है उसके ऊपर बटन। इस बार जो है ना भूतो ना भविष्यति। मैंने ये भी, मैंने ये भी भविष्यवाणी की है कि देश की दो राष्ट्रीय पार्टियां जीरो के आसपास पहुंच जाएंगी, सिंगल डिजिट में पहुंच गई तो समझो जीरो है।
मोदी ही जी। चलिए सर, वो तो नतीजे बताएंगे कि इस बार आपकी भविष्यवाणी शत प्रतिशत सटीक बैठती नहीं बैठती है। तब तक के लिए हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और यूं ही आप Dharm Gyan के साथ जुड़े रहिए।